iPhone 12 in 2023 Let's talk about this iPhone 12 launch हुआ था October 2020 में इसको हो चुके हैं दो साल और यहाँ फोन जब Apple है लॉँच किया था तो भाई लोग पागल से हो गए थे वेकाँ इसमें आपको flat edges देखें को मिलती थी जूकि आपको iPhone 5 5S के बाद सीधा इस वाले फोन में मिलती थी तो इनोंने बहुत ज़ादा था नहीं लेकिन ये flat edges देके इस phone को काफी ज़ादा popular कर दिया था है और लोग इस phone के लिए पागल हो गए थे कर वो कोई नहीं बात नहीं है जब भी कोई नया iPhone आता है सब्सक्राइब कर देना ऐसे और वीडियो के लिए तो गई सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी price की और यह आज की date में आपको 64 GB मिल जाएगा अराउंड 50,000 रुपीस के आसपास का flip card और Amazon में और अगर 128 GB का variant देखते हो तो यह करीब 56,000 रुपीस के आसपास मिल जाएगा तो अब बात कर लेते हैं इसके design and build की इसमें आपको matte texture के साथ aluminum frame देखने को मिल जाता है इसके back में आपको gorilla glass मिल जाता है and matte texture के साथ camera module देखने को मिल जाता है जिसमें आपको दो lenses मिलते हैं phone के 4 corners rounded है और इनके edges flat edges है इसके front में आपको ceramic shield वाला display मिल जाता है जो कि काफी जादा tougher display है इसमें आपको MagSafe की technology मिल जाती है यानि कि आप MagSafe वाली accessories charger को आप directly इसके पीछे magnet के थूट attach करके और use कर सकते हो also ये IP68 water resistant मिल जाता है यानि कि आप इसको पानी के अंदल 6 meter तक डाल सकते हो for 30 minutes जो कि एक बहुत जादा कम माल की बात हो जाती है इसमें आपको 6.1 inches का display मिल जाता है and 164 grams का weight है जो कि काफी जादा हलका है इसको पकड़ने में आपको भारी आली feeling नहीं आईगी बहुत जादा lightweight phone है और अगर in-hand feel की बात करो तो वो भी बहुत जादा premium है हाथ में उठाने में बहुत classy लगता है phone iPhone 14 के comparison में बहुत जादा हलका है also ये जादा पतला भी है तो in-hand feel काफी अच्छी है इसमें आपको बड़ा सा notch मिल जाता है Face ID के sensors मिल जाते है also display की बात करो तो काफी ज़्यादा thin bezels के साथ आता है अब क्योंकि बात हो रही है इस display की तो आप बात कर लेते हैं इसके display की इसमें आपको 6.1 inches का Super Retina XDR display मिल जाता है जो की support करता है Dolby Vision को HDR10 को also support करता है 625 nits की brightness और अगर peak brightness की बात करूँ तो ये 1200 nits तक जाता है चुकि एक बहुत कमाल की बात हो जाती है OLED पैनल होने के वाज़े से आपको जो colors मिलेंगे जो deep blacks मिलेंगे वो बहुत कमाल के मिलेंगे और overall अगर display quality की बात करो तो वो काफी decent है अगर movie watching वाज़े के लिए देख रहे तो बहुत कमाल का display हो जाता है gaming के लिए भी काफी अच्छा खासा display है ये हाँ notch का size थोड़ा बड़ा है तो उस विज़ए से थोड़ी सी disturbance हो सकती है लेकिन अगर gaming वाज़े भी करते हो तो वो उत्ता जादा matter नहीं करता है और ब्लेक्स में तो काफी बड़ा difference देखने को मिलेगा आपको इन दोनों ही में तो मैं भूल सकते हूं इस वेरी good quality display अब बढ़ते हैं मैं next point की तरफ जो कि है chipset इसमें आपको A14 bionic chipset मिल जाता है जो कि एक 5 nanometer की chip है जो कि आता है hexa core CPU के साथ and 4 core GPU के साथ और इसमें आपको 16 core neural engine देखने को मिल जाता है जो कि एक another plus point हो जाता है अगर इसके performance वागर की बात करों तो भाई बहुत जारा कमाल की performance देता है अपल ने आपको इस सीज में एकदम top notch बना के रखा हुआ है iPhone 12 के scores अगर मैं iPhone 13 के साथ आपको दिखा हूँ तो भी आपे आप देख सकते हो कि कोई इतना बड़ा difference नहीं है तो definitely आपको जो power देखने को मिलेगी वो बहुत जारा brilliant मिलेगी तो अगर आप इसमें video editing करते हो तो भाई बहुत कमाल तरीके से इसमें video editing कर सकते हो काफी heavy task बें यह काफी easily कर लेता है और सो अगर बात करूं gaming की तो भाई gaming में भी यह चार चान लगा देगा बहुत दगडी performance मिलने वाली है आपको इसमें इसमें अगर आप BGM, ICOD जैसे बड़े बड़े games भी खेलते हो तो बड़ी असानी से इसमें चल जाते हैं बड़ी easily यह सारे games tackle कर लेगा और आपको बहुत जादा smooth experience मिलेगा इसमें कोई भी lag को कर देखने को नहीं मिलेगा, हाँ थोड़ा बहुत डिपेंड करता है आपके server के उपर या फिर आपके internet connection के उपर कि वह किस तरीके के आपका output देता है अगर phone की बात करो तो यह कहीं पे भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं देने वाला है इसमें खेलोगे, 14 में खेलोगे, कोई भी आपको इतना बड़ा difference नहीं देखने को भी लेगा चाहो तो iPhone 12 vs 14 का मेरा पूरा comparison देख सकते हैं उपर इतर आई बटन में क्लिक करके अब बढ़ते हैं हमने next point की तरफ जोकी है battery life और यहाँ पे battery life बहुत जारा matter करता है gamers के लिए या फिर अगर आप regular use भी कर रहे हो तो भी काफी जारा matter करता है तो यहाँ पे आपको 2815 image की battery मिल जाती है जिसमें अगर 20W के charger से charge करते हो तो भाई 50% charge हो जाता है 30 minutes में तो भाई charging speed तो यहाँ पे आपको इत्ती जारा नहीं मिल रही है and honestly बता हूँ तो iPhone 14 में भी same ही मिलने वाली है लेकिन अगर बातकर उसके battery backup की तो battery backup काफी जारा अच्छा है हाँ सुनने में आपको लग रहा होगा कि भाई 800 image क्या ही होता है लेकिन काफी अच्छी खासी battery backup मिलेगा आपको इसमें अगर hardcore gamer हो तो भाई मैं बोलूँगा कि 4-5 घंटे आराम से इसमें game खेल सकते हो और अगर एक normal use करते हो इस phone को तो भाई सुबै से लेकर शाम तक आराम से चल जाएगा एक चार्च पर यह पूरा का पूरा दिन आराम से आपका साथ देदेगा और यहां पर charging pattern का भी बहुत बड़ा रोल होता है कि आपको किस लेवल का battery backup मिलेगा तो अगर मेरी battery health वाली वीडियो नहीं देखिए तो यूट्यूब पर सारी वीडियो मिल जाएंगी battery health से related यहां पर आपको आइफोन 11 के comparison में थोड़ा सा कम battery backup मिलेगा में भी एक आर के आसपास कम मिलेगा वहां पर आपको जो pixel density मिलती है वो थोड़ी सी कम है यहां पर ओले डिस्प्ले के तो इस वजए से वहां पर जो battery backup मिलेगा वो आपको जादा मिल रहा है इसके comparison में यहां पर बढ़ते हैं next point की तरफ जोकी है इनके खूपसूरत से camera यहां पर आपको दो 12 मेंका पिक्सल के lenses मिल जाते है एक है primary lens और दूसरा है ultra wide angle lens इसका main camera आपको मिलता है f1.6 focal length के साथ यहां पर आपको 26 mm का wide angle lens मिल रहा है काफी अच्छे colors, काफी अच्छी sharpness, काफी अच्छा color tone मिल जाता है तो और और मैं बुलूँगा काफी कमाल का camera हो जाता है और वीडियोग्रफी की बात करों तो इसमें आप 4K 60fps पे video record कर सकते हो साथ इसमें आप SDR recording मी कर सकते हो 4K 30 and 24 fps पे चुकि बहुत कमाल की बात हो जाती है और इसमें आपको night mode का support देखने को मिल जाता है जिसके samples में आपको दिखा देता हूँ नॉर्मल mode and night mode में जिसमें आप देख सकते हो portrait mode, night mode, किस तरीके से perform कर रहे है और यहां पर मैं आपको इसका video sample भी दिखा देता हूँ कि किस level की quality आपको देखने को मिलेगी अब यह इसका primary camera है और यह अभी भी शूट कर रहा है 4K 60 fps पे और भाई काफी अच्छी खासी इसमें quality आपको देखने को मिल जाती है और अब मैं सुच करने वाला हूँ इसके ultra wide angle lens में तो भाई यह इसका ultra wide angle lens यह भी शूट कर रहा है 4K 60 fps पे हाँ थोड़े बहुत pixels आपको देखने को मिल रहा होंगे विकाज यह indoor shoot हो रहा है तो भाई एकर vlogging वगरा करने का सोच रहे हैं बहुत कमाल का phone हो जाता है यह क्योंकि इसमें wide and ultra wide दोनों lenses हैं तो vlogging करने में काफी easy पड़ेगा और अगर content creator और और front camera से shoot करते हैं तो भाई यहां पे आपको front to maybe 12 Megapixel का lens देखने को मिल जाता है अब बात करें दी कुछ other element की तो भाई जैसे कि मैंने आपको बताया कि IP68 water resistant है तो इससे आप underwater videography भी कर सकते हो photos वगरा click कर सकते हो इसके जाद यह आपको 5G देखने को मिलता है यानि कि आपको इसमें 5G के bands देखने को मिलते हैं और और यह काफी अच्छा phone हो जाता है लेकिन अब बात कर लेते हैं इसके minus points की यहाँ पे आपको कोई भी high refresh rate नहीं देखने को मिल रही है यानि कि इसमें आपको 60Hz का display मिल रहा है कोई भी 120 ए 90Hz का display नहीं मिल रहा है लेकिन मैं बोलूँगा एपल का 60Hz भी काफी साथा smooth है इन इसी वज़े से आपको यह iPhone 14 में भी same display मिल रहा है तो आप यह चीज़ देख सकते हो कि 60Hz वाला display उसमें भी मिल रहा है इसमें भी मिल रहा है तो यहाँ पे कोई इतना बड़ा difference नहीं है काफी अच्छा खासा smooth experience मिलेगा आपको अगर आपने 128 वाला 13 Pro यूज नहीं किया है तो यह आप आराम से यूज कर सकते हो तो भाई अब बात कर लेते हैं conclusion की कि क्या आपको इस वाले phone को 2023 में खरीदना चाहिए कि नहीं तो भाई सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करना चाहूंगा इसकी pricing की और यह आपको मिल रहा है 50,000 रुपीज में 64 GB जो कि मेरे साबसे कम हो जाता है और काफी कम हो जाता है 64 GB आपको at least 128 GB तक लेना चाहिए और अगर इसमें आप 128 GB का variant की तरफ जाओगी तो यह करीब आपको पढ़ जाएगा 55,000 रुपीज के आसपास लेकिन अगर आप iPhone 13 का price flip card पे अभी search करते हो तो वो आपको अभी मिल रहा है 60,000 रुपीज के आसपास जिसमें अगर मैं discount काट के बताऊं तो भाई यह around iPhone 12 की value में ही मिल रहा है iPhone 13 जिसमें आपको 128 GB का variant ही मिल रहा है तो भाई मैं recommend करूँगा अगर 50,000 कर रहे हो तो 64 GB ना लेके 128 GB की तरफ जाओ और अगर 128 GB की तरफ जा रहे हो तो भाई iPhone 13 की तरफ जाओ आपको एक generation आगे का phone मिल रहा है also उसमें आपको cinematic mode मिल रहा है और कुछ एक features उसमें आपको जादा देखने को मिलेंगे अगर आप 12 13 का comparison चाहते हो तो उपर i button में क्लिक करके देख सकते हो लेकिन यहां पर मैं बाई बोलूँगा iPhone 12 की तरफ मत जाओ अगर नया खरीदने का सोच रहे हो तो क्योंकि भाई यह 2,000 रुपे का difference है अगर 50,000 का budget है तो मैं बुलूँगा फिर भी 57,000 रुपे कहीं से चुगाड करके इसमें लगा दो क्योंकि आपको एक generation Zara का phone मिल रहा है also 128 GB का variant मिल रहा है तो right now price को consider करते हुए इस वाले phone को मैं recommend नहीं करूँगा हाँ features वगर बहुत अच्छे हैं सब कुछ बहुत बढ़िया है लेकिन यार sale चल रही है तो क्यों ना इसकी तरफ जाया जाए और से यहाँ पर मैं आपको एक हौल चीज़ बता दूँ कि iPhone 14 का price भी बहुत कम हो चुका है यह around 67,000 रुपीस के आसपास आपको मिल रहा है अभी Republic Day Sale में तो जिसके वैसे iPhone 13 की price भी काफी कम हो गई है लेकिन iPhone 12 अभी भी उतना महंगा ही मिल रहा है तो भाई 12 की तरफ मत जाओ अगर नया खरीद रहो और second hand खरीद रहो झाल झाल झाल